नमस्कार साथियों, आपका आपके अपने YouTube channel gyan tokri पर एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं SSC JE versus RSMSSB JE की। जो राजस्थान में जेई की वैकेंसी है और जो सेंट्रल गवर्नमेंट की एसएससी की जो जेई की वैकेंसी है, उनके बीच हम कंपैरिजन करने जा रहे हैं। उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। वैसे तो बेरोज़गारी के दौर में इंसान को सबसे पहले ज़रूरत है तो नौकरी की, उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज वो नहीं देखता है, लेकिन फिर भी यदि हमारे पास ऑप्शन मौजूद हो तो हमें दोनों बातों पर गौर ज़रूर करना चाहिए। इसी सिलसिले में चलो हम शुरुआत करते हैं। आपको बता दूं मैं शुरू में advantage of SSC JE exam के, कि हम यदि SSC JE एग्ज़ाम लिखते हैं तो उसके लिए हमारे लिए क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहली बात तो कि SSC JE की सैलरी राजस्थान से बढ़िया है। वहाँ पर हमें लगभग पैंतीस हज़ार हमारी बेसिक सैलरी होती है, उसमें हमारे H R A, D A, T A वगैरह ऐड होके और इन एंड यदि सैलरी की बात करें तो लगभग हमारी फोर्टी फाइव के आसपास इन एंड सैलरी हमें मिलने लगती है शुरू के पहले महीने से। दूसरा, राजस्थान की तो अभी बाद में हम अगली स्लाइड में बात करेंगे। दूसरा यह है कि जब लोकल जो पॉलिटिक्स होती है, जैसे एमएलए साहब से छोटी जो पोस्ट हैं, जैसे प्रधान हैं या फिर सरपंच हैं या फिर और जो कोई छोटी मोटी पोस्ट हैं, वो लोग आपको फ़ोन करके तंग नहीं कर सकते यहाँ कि भैया ये कर दो, वो कर दो, ऐसा कर दो, बस वरना वो कर देंगे, ये कर देंगे। ऐसा नहीं है। लोकल पॉलिटिक्स का इंटरफेयर बहुत कम होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर। वहाँ पे दूसरी चीज़ें ज़रूर होती होंगी, लेकिन लोकल पॉलिटिक्स का वहाँ पर कोई असर दखल अंदाजी नहीं होती है। तीसरी चीज़ है कि यदि हम एम ई एस ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पे हमें सी एस डी कैंटीन की फैसिलिटी मिलती है, जो अपने आप में एक बहुत बढ़िया चीज़ है, क्योंकि वहाँ हर हमें सामान, घर का जो सामान है वो बहुत लगभग तीस परसेंट डिस्काउंट के बाद और हमें मिल जाता है। बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे आपको मिल सकती हैं। उसके अलावा यदि हम बात करें लाइफ स्टाइल की, तो मैंने देखा है एम ई एस की लाइफ स्टाइल को मैंने बहुत गौर से देखा है। आपको एक अलग कैंटीन होता है, एक अलग कैंटोनमेंट जोन होता है, वहाँ पे आपको कैंट के अंदर पोस्टिंग मिलती है, आपके वहीं एक बाउंड्री के अंदर आपकी लाइफ स्टाइल पूरी चलती है। उसी के अंदर आपको सिनेमा हॉल, थिएटर वगैरह, स्कूल वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती हैं। आपके बच्चे, आपकी फैमिली अच्छे अच्छे लोगों के साथ वहाँ पे उठ बैठ सकती है। जैसे कि वहाँ पे कर्नल भी रहते हैं, वहाँ पे मेजर भी रहते हैं, वहाँ पे सभी लोग रहते हैं। तो एक अच्छा एनवायरनमेंट वहाँ पे होता है, हेल्दी एनवायरनमेंट होता है, साफ़ सफाई बहुत बढ़िया होती है। उसके अलावा फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी होती हैं, स्विमिंग पूल से लेकर थिएटर तक सब उसके अंदर मौजूद होता है। तो आप यदि एम ई एस की मैं पर्टिकुलरली बात कर रहा हूँ, उसमें ये सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। हालांकि दूसरे जो डिपार्टमेंट हैं उनका मेरे को ज़्यादा आइडिया नहीं है, इसलिए मैं सिर्फ बात यहाँ पे एम ई एस की कर रहा हूँ।
अब दूसरी एक और बात यह है, वो है प्रोजेक्ट्स की, काम कहाँ होते हैं। जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जो भी स्कीम होती हैं, जो भी प्रोजेक्ट बने होते हैं, लगभग लगभग सारे बड़े ही होते हैं, हालांकि छोटे छोटे भी होते हैं। लेकिन जैसे आपको कैंपस बनाना है, कोई कॉलेज कैंपस बनाना है, एनआईटी का बनाना है या आईआईटी का बनाना है, या इसके अलावा आपको कॉलेज बनाना है या आपको मेडिकल इंस्टीट्यूट बनाना है, तो ऐसी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स के मोस्टली सब काम सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू होते हैं। बीएसएफ का हो, सीआरपीएफ का हो, ये सारी चीज़ें हैं तो आपको ये सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू बनवानी होती हैं। तो इन्हीं में आपको यदि आप एसएससी के थ्रू पोस्टेड होते हो तो ये सारी चीज़ें आपको फैसिलिटी के रूप में मिलती हैं, ये सारे एडवांटेज आपको देखने को वहाँ पे मिल जाते हैं। यदि बात करूँ मैं अब डिसएडवांटेज की, तो डिसएडवांटेज के तौर पे सबसे पहले राजस्थान वालों के लिए तो ये है कि हमें ऑल इंडिया कंपटीशन फेस करना पड़ेगा एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि एसएससी सभी लिखते हैं, पूरे भारत से लोग लिखते हैं। उसके बाद में एग्ज़ाम पैटर्न भी ऐसा है कि उसमें टू स्टेज एग्ज़ाम है, दो पेपर होंगे आपके, प्री होगा फिर मेन होगा। और प्री में भी 120 मिनट में 200 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने होते हैं, मेंस में फिर आपको रिटर्न लिखना होता है। तो एक कह सकता हूँ कि मैं आरएसएसबी की जो अपनी वैकेंसी है इससे तो ज़्यादा ये टफ है। अब आगे यदि हम बात करें तो दूसरी दिक्कत ये है कि आपकी होम स्टेट में पोस्टिंग होने के बहुत कम चांस होते हैं कि आप राजस्थान में कभी पोस्टेड हो जाओ, और यदि हो भी जाओगे तो बहुत माइनस, मतलब मैं कह सकता हूँ कि 0.5% के आसपास चांस होते हैं कि आपको ये राजस्थान का राजस्थान मिल जाए, अदरवाइज आउट ऑफ राजस्थान ही पोस्टिंग होती है। और यदि पोस्टिंग हो भी जाएगी तो उसमें भी क्या है कि हर तीन साल में आपको फिर ट्रांसफ़र होना होता है, हर तीन साल बाद आपका हेडक्वार्टर चेंज कर दिया जाता है, तो ये यहाँ पे थोड़ी दिक्कतें रहती हैं। या बी आर ओ की यदि बात करें तो बी आर ओ में लाइफ स्टाइल बहुत थोड़ी मुश्किल है, क्योंकि लेह लद्दाख और या फिर हम बात करें नॉर्थ ईस्ट की, वहाँ पोस्टिंग मिल जाती है, तो राजस्थान वालों के लिए वहाँ पे सर्वाइव करना अपने आप में एक डिफ़िकल्ट काम होता है। अब बात करूँ मैं राजस्थान की, RAJASTHAN JE की जो अभी अब वैकेंसी है उसके फ़ायदे देख लेते हैं। वैसे तो फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। सबसे बढ़िया बात तो यह है कि आपको होम टाउन में पोस्टिंग मिल सकती है, होम डिस्ट्रिक्ट तो छोड़ो, आपको होम टाउन में भी पोस्टिंग मिल सकती है, आप ही के ज़िले में, आप ही के शहर में। दूसरा ये कि आपको कल्चर लैंग्वेज का ऐसा कोई इशू नहीं रहता, क्योंकि यदि आप यहाँ से जॉब करने जाते हो असम या बंगाल या बिहार, फिर फ़ोन करते हो मम्मी यहाँ तो चावल के अलावा लोग कुछ खाते ही नहीं है, मछली के अलावा लोग कुछ खाते ही नहीं है, यहाँ खाना अच्छा नहीं मिलता है, ये भी कोई दिक्कतें रहती हैं, लैंग्वेज का इशू रहता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं रहेंगी। यहाँ की अपनी देसी भाषा, अपना देसी खाना यहाँ पे आप एंजॉय कर पाओगे लाइफ टाइम। दूसरा, एग्ज़ाम पैटर्न एसएससी के मुकाबले ईजी है। यहाँ आपको 120 मिनट में 200 क्वेश्चन के बजाय 120 क्वेश्चन ही सॉल्व करना है, जिसमें से 80 टेक्निकल के हैं और 40 नॉन टेक के होंगे। दूसरा, कंपटीशन की यदि बात करें तो वहाँ पे आपको इंडियन लेवल का कंपटीशन था, यहाँ पे उतना नहीं है। हालांकि आउट ऑफ स्टेट के भी बहुत सारे लोग फॉर्म भरेंगे, लेकिन वो सारे लोग नहीं भरेंगे जो एसएससी के लिए भरते हैं।
दूसरा है कि स्टेबिलिटी है, आप चाहो तो एक ही हेडक्वार्टर पर खूब लंबे टाइम तक रह सकते हो। आप ट्रांसफ़र भी होंगे तो ज़्यादा दूर नहीं है, आसपास की तहसील वगैरह में ट्रांसफ़र होता है तो वो कोई दिक्कत नहीं आती है। अपनी फैमिली को अच्छा टाइम दे सकते हो, परिवार को, समाज को, और अपनी जॉब को पूरा टाइम आप दे सकते हो। इस तरह से कह सकता हूँ कि एक लाइफ में बैलेंस आप मेंटेन कर सकते हो। डिसएडवांटेज की यदि बात करें तो वैसे तो कोई खास डिसएडवांटेज मेरे को नज़र नहीं आता है, लेकिन बात करें सैलरी की तो उसमें थोड़ा सा फ़र्क यहाँ पे दिखेगा आपको, क्योंकि राजस्थान में जेई की सैलरी को छत्तीस सौ पे ग्रेड से उठा के लगाया गया है, जबकि वहाँ पे बयालीस सौ पे ग्रेड थी। तो यहाँ पे यदि इन हैंड सैलरी की बात करूँ तो आपका प्रोबेशन ख़त्म होने के बाद भी आपकी इन हैंड सैलरी पैंतीस हज़ार प्लस दो तीन हज़ार उस पर ऐड और कर लो, लगभग इतनी एवरेज सिटी में आपको मिलेगी। जबकि एसएससी के थ्रू आप जाओगे तो लगभग पैंतालीस हज़ार प्लस ही आपको हर जगह मिलना है। प्रोबेशन पीरियड में पूरी सैलरी मिलेगी। यहाँ पे प्रोबेशन पीरियड में लगभग आपको बाईस हज़ार, तेईस हज़ार सौ टोटल है, उसमें से एन पी एस कट के कुछ पैसा आपको मिलने वाला है। और एक छोटी सी प्रॉब्लम रहती है कि लोकल पॉलिटिक्स बहुत हैवी रहती है। छोटे छोटी जो अपने नेताजी होते हैं, लोकल नेतागण जो होते हैं, लोकल अपने जनप्रतिनिधि होते हैं, तो वो भी अपने अपने इन्फ्लुएंस के थ्रू काम करवाने की कोशिश करते हैं कार्यकर्ताओं के नाम पर, तो वो एक थोड़ी सी दिक्कत रहती है। बाकी यहाँ पे काम करने में ऐसी कोई विशेष दिक्कत नहीं है। तो ये था एक छोटा सा मोटा मोटी बातों का कंपैरिजन। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा मेरे को, क्योंकि आप नहीं बताओगे तो मेरे को पता नहीं चलेगा कि कहाँ कमी रह गई थी। चलो दोस्तों, आपने इतना प्यार दिया उसके लिए थैंक यू, और बने रहिए ऐसे वीडियोज़ के लिए हमारे साथ जिसमें हम और आगे बातें करेंगे इंजीनियरिंग फील्ड से रिलेटेड। थैंक यू दोस्तों।